तो हेलो एंड welcome again दोस्तों, jawan के डे नाइन की ऑफिशियल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की फाइनल रिपोर्ट आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, it is full updated record of day nine. तो अभी बात करेंगे कल मॉर्निंग से लेके इवनिंग टू नाइट तक कैसी क्या ऑक्यूपेंसी रही है, कितनी कमाई नेट इंडियन कलेक्शन से करी, कितनी कमाई हिंदी से करी, कितनी कमाई ओवरसीज से करी और टोटल कितनी कमाई नेट इंडियन से अभी तक कर चुकी है पहले नौ दिन में, और पहले नौ दिन में हिंदी से कमाई अभी तक कितनी कर चुकी है मूवी, और world wide box office collection final कितना कर चुकी है मूवी ऑफिशियली जो मेकर्स ने रिवील किया है, मेकर्स ने रिलीज किया है वो डेटा। जी हाँ दोस्तों, एक एक करके डिटेल टू डिटेल चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बताऊंगा कि डे एट तक, पहले आठ दिन तक मूवी ने पूरी दुनिया से six nine six point six seven crore की कमाई कर ली थी। अराउंड में सिक्स नाइंटी सेवन करोड़ की कमाई पहले आठ दिन में कर ली थी। इससे पहले वीडियो शुरू करने से पहले एक दो चीज़ और बताऊंगा। पिछले आठवें और सातवें दिन में इतनी अच्छी ग्रोथ देखने को नहीं मिली थी। वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कल काफ़ी ह्यूज आया है, चार करोड़ पाँच करोड़ ज़्यादा ही आया है आठवें और सातवें दिन के मुकाबले। कल फ्राइडे में अच्छा बूस्ट मारा है मूवी ने। तो कल मॉर्निंग ऑक्यूपेंसी से लेकर नाइट तक की ऑक्यूपेंसी ओवरऑल डे की रही है डे नाइन की थर्टी परसेंट के आसपास, twenty eight to thirty percent के आसपास, जिसमें हिंदी से कल कमाई करी है मूवी ने eighteen point one zero crore, round figure में अठारह करोड़ मान के चलो। इसी के साथ तमिल और तेलुगु से एक करोड़ का कलेक्शन किया। It means ये कि टोटल नेट इंडियन कलेक्शन कल के दिन डे नाइन का रहा है तमिल तेलुगु हिंदी को मिलाकर nineteen point one zero crore, round figure में nineteen crore all India net collection रहा है कल डे नाइन का। तो पहले नौ दिन में हिंदी से कितनी कमाई कर ली है मूवी ने अभी तक, तीन सौ छियासठ करोड़ का जबरदस्त आंकड़ा अपने खाते में रख लिया है। और पहले नौ दिन में ही ऑल इंडिया नेट से मूवी अभी तक चार सौ दस करोड़ के जादुई आंकड़े को अपने खाते में रख लिया। जी हाँ दोस्तों, पहले नौ दिन में सिर्फ नेट कलेक्शन, सिर्फ नेट इंडियन कलेक्शन से किसी भी मूवी ने इतनी फास्टेस्ट ग्रोइंग नहीं करी पहले तो, और बहुत सी मूवी तो लाइफ टाइम कलेक्शन भी इतना नहीं कर पाई है जो मूवी jawan movie सिर्फ नौ दिन में ही चार सौ करोड़ के आंकड़े को ना कि सिर्फ टच किया बल्कि इसको क्रॉस भी कर दिया सिर्फ नौ ही दिनों में। इसी के साथ तमिल और तेलुगु से साउथ में बहुत अच्छा रेस्पॉन्स देखने को मिल रहा है, jawan को जबरदस्त रेस्पॉन्स देखने को मिल रहा है। अभी पहले नौ दिन तक तमिल तेलुगु को मिलाकर चौवालीस करोड़ का जबरदस्त आंकड़ा अपने खाते में रख लिया है, मतलब बाप कलेक्शन किया है। क्योंकि बॉलीवुड की मूवी या फिर हिंदी मूवी कोई भी इतनी बड़ी ह्यूज कलेक्शन कभी ला ही नहीं पाई। और अभी तो सिर्फ नौ दिन हुए हैं, अभी तो पूरे रेस्ट ऑफ the days बाकी हैं, अभी तो तीन हफ्ते और मूवी चलनी, तो लगभग और और कमाई आएगी। अभी तो सिर्फ चौवालीस करोड़ है, पचास करोड़ की हाफ सेंचुरी ये मार ही जाएगी jawan, तमिल तेलुगु से बात कर रहा हूँ। इसी के साथ पहले नौ दिन का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो, लेकिन पहले कल डे नाइन के ओवरसीज की कलेक्शन की बात करें तो इकतालीस करोड़ की कमाई करी है कल पूरे दिन में। जी हाँ दोस्तों, अभी तक डे सेवन और डे एट में लगभग छत्तीस या पैंतीस या सैंतीस करोड़ के आसपास रह रही थी पूरी दुनिया से ओवरसीज़ का कलेक्शन डे नाइन का। लेकिन अभी पूरी दुनिया से मूवी ने कल डे नाइन पे ह्यूज बाउंस बैक किया है और चालीस करोड़ का कलेक्शन किया है कल पूरे दिन में। जी हाँ दोस्तों, तो अब पहले नौ दिन का total world wide box office collection कितना होता है? पहले नौ दिन का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन होता है सात सौ पैंतीस करोड़। जी हाँ दोस्तों, मेकर्स ने अभी पोस्टर के साथ रिवील किया है और जबरदस्त पोस्टर है बाय गॉड। तो पहले नौ दिन में मूवी अभी तक सात सौ पैंतीस करोड़ की कमाई कर चुकी है, ह्यूज कलेक्शन। इतना तो life time box office collection नहीं होता है बॉलीवुड की कोई भी मूवी का, क्योंकि बॉलीवुड की दो तीन मूवी भी अगर अपना कलेक्शन में, वो भी एवरेज से अबव वाली, न कि एवरेज वाली, एवरेज से अबव वाली जो मूवी है उनका लाइफ टाइम कलेक्शन मिलाएंगे तब जाके जवान के नौ दिन के इस सात सौ पैंतीस करोड़ के आंकड़े को टच कर पाएगी। जी हाँ दोस्तों, अब आप लोग ये बताएंगे कि क्या मूवी चौदह सौ करोड़ लाइफ टाइम कलेक्शन के मामले में चौदह सौ करोड़ या फिर पंद्रह सौ करोड़ की कमाई कर भी पाएगी या नहीं कर पाएगी। और अभी आप लोगों को क्या लगता है कि मूवी लॉन्ग रनिंग शो चलाएगी in theatres, like Avatar the way of water आई थी, पठान आई थी, ये मूवी तीस दिन से ऊपर ही चली थी अराउंड। मुझे अभी तक याद है कि Avatar the way of water लगभग पचास दिन तक थिएटर हाउस में चली थी, वो भी इंडिया के। तो जवान कितना चल सकता, आप लोगों को क्या लगता है क्या पचास दिन जवान कंप्लीट करेगी थिएटर हाउस में, और वो भी सॉलिड तरीके से, कोई भी मूवी आएगी उसको रौंदते हुए? ये आप लोग बताएंगे नीचे कमेंट बॉक्स पर। और कितनी चल सकती है मूवी और लाइफ टाइम कलेक्शन क्या पंद्रह सौ करोड़ टच कर पाएगी या इसे भी क्रॉस कर जाएगी? फटाफट अपनी राय, जो भी राय है आपकी, नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर बता के जाना। बाकी मूवी रिव्यू और बॉक्स ऑफिस से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए और बॉलीवुड, हॉलीवुड और साउथ फिल्मों के अपडेट्स के लिए हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहना। और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, दूसरा अंगूठे वाला बटन दबा के वीडियो को लाइक जरूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।